हेलो दोस्तों, अगर आपको मेरी वीडियो पसंद आ रही है तो इस चैनल को लाइक कीजिए एंड सब्सक्राइब कीजिए। आज की रेसिपी में है Instant karele ki Recipe। यहाँ पर हमने एक चमचे को सरसों का तेल लिया है। उसके बाद हमने दो बड़े दो बड़े प्याज को काट लिया है। दो बड़े प्याज को काटने के बाद हमने यहाँ पर 10 से 12 कलियाँ लहसुन की चॉप करके डाली हैं। प्याज को थोड़ी देर पकने के बाद हम जब हल्का सा ट्रांसपेरेंट हो जाए उसके बाद हमने यहाँ पर दो छोटे चम्मच हल्दी डाली है, एक चम्मच नमक यूज़ किया है और यहाँ पर हमने दो चम्मच टेबल स्पून धनिया पाउडर, दो टेबल स्पून सौंफ का पाउडर यूज़ किया है, पिसा धनिया और सौंफ। उसके बाद हमने यहाँ पर आधा किलो करीब गोल आकार में काटे हुए करेले को डाल दिया है। करेले को डालने के बाद हमने यहाँ पर दो चम, दो टेबल स्पून अमचूर पाउडर का यूज़ किया है और दो वाइट शुगर का यूज़ किया है। हमने सफ़ेद चीनी यहाँ पर डाली है दो चम्मच। इसके बाद हमने इसको कवर करके यहाँ पर हमने यहाँ पर एक कटोरी पानी डाला है। पानी डालने के बाद हमने इसको करीब 10 से 15 मिनट के लिए पकने के लिए छोड़ दिया है। पकने के बाद यहाँ पे देखिए करेले में से तेल प्रॉपर पूरी तरीके से निकलने लगा है। इसका मतलब ये पूरी तरह से पक के तैयार है। यहाँ पे देखिए करेला बिल्कुल ही नीचे कढ़ाई में लगने भी लगा, इसका मतलब।